हो रंग सारी, हाँ रंग सारे गुलाबी चुनरिया रे, रंग सारी, रंग सारी, हाँ रंग सारी गुलाबी चुनरिया रे, मोहे मारे नजरिया सांवरिया रे, मोहे मारे नजरिया सांवरिया रे, रंग सारी गुलाबी चुनरिया रे, मोहे मारे नजरिया सांवरिया रे, मोहे मारे मारे नजरिया सांवरिया, सांवरिया सांवरिया रे, सांवरिया। हाँ पहनी सारी, हाँ पहनी सारी, पहनी सारी, हाँ पहनी सारी।
तो रंगी सारी गुलाबी चुनरिया रे इस शानदार और बेहद लोकप्रिय दादरे के साथ इस वीकेंड इंटरव्यू सीरीज में आपका स्वागत करता हूं मैं। और बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ हैं और जिनकी गायकी हमने अभी सुनी, और सबसे पहले उनका स्वागत करेंगे sraboni chaudhuri जी का। Sraboni, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी नमस्कार। Thank you so much Shivendra ji, thank you.
आपकी गायकी का एक रंग तो हमने इस इंटरव्यू की शुरुआत में ही देख लिया, तो अब आ, सबसे पहला जो स्वाभाविक प्रश्न है जो आप, जिसका जवाब कई बार आपको देना पड़ा होगा अब तक, लेकिन वो प्रश्न पूछे बिना इंटरव्यू शुरू नहीं हो सकता। ये जो रंग हमने अभी सुना सुने, ये रंग जीवन में आए कहाँ से, संगीत आया कहाँ से, क्या कोई परंपरा चली आ रही थी और या फिर घर वालों को सुनने का शौक था, वहां से कैसे शुरू कैसे हुआ संगीत सीखना?
जी, uh, मेरी uh, माता जी uh, बहुत uh, सुंदर गाती थी। uh, बहुत बार ऐसा होता है, उनकी जो इच्छा थी गाने की, आज मैं वो पूरी कर रही हूँ और uh, उनकी दया, उनकी कृपा से और uh, मार्गदर्शन सबसे पहले उन्हीं, उन्होंने ही मुझे दिया। तो it was like a normal, जो कहते हैं कि एक अ, माँ, मेरी जो माता जी थी, अ, है, अ, अ, तो उन्होंने बचपन में जो, अ, चीजें सीखी और मुझे बताया कि, अ, you know we would like to continue with this in terms of, अ, ये मैं कहना चाहूंगी कि, अ, आप, आप, मैं आपके, अ, जो चैनल है रागगीरी, उसमें बहुत सारे मैं इंटरव्यूज देख रही थी और सबसे ज्यादा मुझे जो अच्छा लगा कि ये जो, अ, आप हमेशा ये सवाल पूछते हैं कि how do we start, ये बिगिनिंग कहाँ से होती है, तो I was expecting this question in the beginning. तो मैं यही कहूंगी कि, अ, मेरी माता जी की वजह से और, अ, बहुत लगन, अ, जो भी मैं करती हूँ थोड़ा बहुत वो डिसिप्लिन मेरे पिताजी की वजह से है, जो एक बहुत बड़े अफसर रह चुके हैं गवर्नमेंट में, तो उनकी जो डिसिप्लिन और एक, अ, एक चीज करने की जो ठान और लगन होती है वो उनसे मिली है मुझे। तो दोनों की कॉम्बिनेशन है I think. और, अ, शादी के बाद मैं ये इस, इसका श्रेय मेरे पति को दूंगी, उन्होंने बहुत बहुत सपोर्ट किया है हमेशा। तो रंग अगर कहें तो उन्हीं से आता होगा शायद। <laughs> उन्होंने हमेशा बहुत एनकरेज किया है कि मैं, अ, गाऊं और, अ, बहुत दिल लगा कर गाऊं, अ, कह-, जहां कहीं भी, अ, और क्योंकि मैं मुंबई में रहती हूँ, अ, उनकी भी नौकरी यहीं पर है, तो it was a very natural, अ, एक, एक जो कह सकते हैं कि दोनों की, अ, ये एक चलती गई हमारी, ये एक बन गया और, अ, ईश्वर की दया से बहुत, अ, उनकी दया रही अभी तक।
इस सवाल को पूछने का Sraboni दरअसल मकसद भी यही था। हम, हम, अ, जब किसी बहुत बड़े कलाकार को देखते हैं, मान लीजिए हम चलिए शुरुआत करते हैं बिस्मिल्लाह खान साहब से या पंडित भीमसेन जोशी जी से या जसराज जी से, उनका बचपन भी अगर आप देखें तो बहुत से मायनों में हमारे आपके घर के बच्चों के बचपन जैसा ही होता है। उनका जो विलक्षण गुण है वो तो बाद में जब वो गुरु के पास जाते हैं, जब उनकी साधना शुरू होती है। तो इस सवाल को पूछने का मेरा मक्स-, मकसद हमेशा यही रहता है कि जो, अ, आम घर में जो बच्चे पैदा हुए हैं, जिनके परिवार में कोई इस तरह की संगीत की बरसों बरस से परंपरा नहीं है, वो भी ये समझ सकें कि वो भी अगर संगीत में इंटरेस्टेड हैं, अगर उनकी रुचि है संगीत में, तो वो भी संगीत सीख सकते हैं और ना सिर्फ सीख सकते हैं बल्कि उसको बहुत आगे तक, आ, लेकर जा सकते हैं। और अक्सर ऐसा होता है कि, आ, हमारी जो पहले की पीढ़ी है, हमारे जो, आ, माँ की पीढ़ी है या हमारी माँ से माँ के पहले जो दादी की पीढ़ी थी, वहां शायद वो लोग गुणी बहुत थे, उनके अंदर सुरों की समझ बहुत थी, लेकिन सीखना मुश्किल था। तो वो खुद तो नहीं सीख पाए, लेकिन उन्होंने अपने बच्चों में इनकलकेट किया। और इस वक्त जो इस, इस कंप्यूटर की दूसरी स्क्रीन में आपको दिखाई दे रही है, उनके साथ भी यही किस्सा है। माँ ने भले नहीं सीखा, लेकिन माँ ने वो सारे, आ, इस तरह के माहौल को दिया, इस तरह का माहौल पैदा किया कि उनकी बेटी सीखे।
<laughs>
अच्छा Sraboni, मुझे ये भी बताइए कि ये एक तो ये हो गया जैसे माँ गुनगुनाती थी तो आप भी गुनगुनाती हैं, लेकिन एक फॉर्मल ट्रेनिंग लेनी है, एक, एक विधिवत तालीम के साथ इस संगीत की आ, दुनिया में कदम रखना है, ये फैसला किस उम्र में हुआ था?
जी। जी।
और फिर पहले गुरु, पहली गुरु जो जीवन में मिली, उन तक पहुंचने की कहानी क्या है?
अम, जी, मेरे पिताजी ट्रांसफरेबल जॉब में थे, वो government government ministry of surface transport में थे। तो हमारी डैडी की जो नौकरी थी, पिताजी ट्रांसफरेबल जॉब में थे। हम पहले, मेरा जन्म कलकत्ता में हुआ, तो कलकत्ता से ही शुरुआत हुई मेरी तालीम। परंपरागत मतलब जब जब अगर मैं कहूँ कि फॉर्मल ट्रेनिंग स्टार्टेड, मैं कलकत्ता से ही मेरी शुरुआत हुई। बहुत छोटी थी तब, कुछ चार पाँच साल की उम्र में आ, मैं माफी चाहूंगी, मेरे पहले गुरु का नाम आ, मुझे याद नहीं है, ये बहुत गुस्ताखी है मेरी। पर जब हम लोग कलकत्ता से कोचिन आए, कोचिन में श्री मोहन कामत मेरे पहले गुरु बने। आ, उनके वो आ, मुझे देवधर संगीत की जो किताब थी वहीं से, कोचिन में आप समझ सकते हैं हम विलिंगडन आइलैंड में रहते थे, तो वहां पे गुरुजी आते थे, यही मेरी बड़ी कृपा थी उनकी। आ, वो बोट से आते थे और आ, काफी दूर से, आ, वो ज्यादातर कर्नाटक म्यूजिक के ही संगीतकार थे। लेकिन जैसी मेरी, जैसे मैंने कहा कि माँ ने कभी मौका ही नहीं दिया कि मैं कुछ मैंने मतलब कोई गैप आए मेरी शिक्षा में, तो उन्होंने गुरुजी को घर बुलाया, वो, वो घर आते थे। और मुझे याद है मम्मी आके बीच बीच में स्कूल से आती थी और बैठ जाती थी गाने के लिए। गुरुजी बहुत दूर से आते थे, तो कभी कभार ऐसा भी होता था वो बैठे हैं और मैं गा रही हूँ और वो थोड़ा सा झपकी भी ले रहे हैं, ऐसा भी होता था। <laughs> तो कभी कभार दोनों को वो माँ की हमेशा की जो थी कि आपने कभी इनको पूछा है, उसको कुछ आता है, आप उसको गवाइए। <laughs> तो ये सारी चीजें, तो मोहन कामत जी से शुरुआत हुई मेरी कोचिन से। उसके बाद मैं जब बम्बई आई क्लास नाइन में, यहाँ पर आके मुझे भारतीय भारतीय विद्या भवन जो चौपाटी मुंबई में है, वहां पर मुझे श्रीमती जरीन मिर्जा, उनसे पहली बार तालीम मैंने उनसे लेना शुरू किया। तो वहां पर जो Sangeet Visharad की जो डिग्री होती थी वो मुझे, मैंने पांच साल उसकी कोर्स की। और आखिरकार हमारे जो गुरु थे श्रीमती शशिकला कैकिनी जी, उनके पास मुझे संगीत शिक्षा प्रारंभिक जो मिला। और तत्पश्चात बहुत अच्छे गुणी सब गुरु मिले मुझे, मेरा सौभाग्य रहा। थोड़े थोड़े बहुत गाइडेंस मुझे पंडित दिनकर कैकिनी उनसे भी मिली। आ, पर शायद उस वक्त आ, जो लगन और जो सिंसियरिटी की जरूरत थी एक प्योर क्लासिकल की तरफ जाने की, वो मुझमें नहीं थी। आ, मुझे पढ़ाई में भी बहुत ज्यादा शौक था, तो आ, स्कूल में हमेशा मैं टॉपर रह चुकी हूँ। तो वो एक हमेशा दोनों तरफ से एक there was a clash कि पढ़ाई ज्यादा हो या गाना ज्यादा हो, अ, तो उस तरह की हमेशा लगी रहती थी। तो अ, पंडित जी के पास अ, जाने के बाद मुझे लगा कि यहाँ पे जो <clears throat> the kind of seriousness that is required, वो उन्होंने इतना मुझे प्यार दिया, मैं अपने आप को धन्य समझती हूँ। पूरे kaikini परिवार, अ, श्रीमती शशिकला kaikini जी, पंडित दिनकर kaikini जी, अ, और अभी मैं फिलहाल अ, श्रीमती आदिति kaikini जी के पास सीख रही हूँ। इतने सालों बाद वो घूम फिर के जो कहते हैं भगवान हमें हमेशा साथ देते हैं कि गुरु इतने अच्छे मिलते हैं और ये यही इसी वजह से हम कुछ गा पाते हैं। आ, मेरे दूसरे जो गुरु रह चुके हैं श्रीमती शंपा पकराशी, आ, वो पंडित आस्करण शर्मा जी के शागिर्द हैं। आ, और सबसे बड़ी जो मैं कहूंगी कि there was a huge turning and वो आई जब मैं <clears throat> masters कर रही थी इकोनॉमिक्स में बॉम्बे यूनिवर्सिटी में। मैं गई अ, अ, विशारद के एक साल बाद मैं श्रीमती श- अ, शुभा अ, शोभा गुर्तु जी के पास, हमारी पद्म भूषण शोभा गुर्तु जी के पास मैं पहुंच पाई। ये मेरा बहुत बड़ा सौभाग्य रहा। अ, वहां जाके मैंने जब उनका उनकी जो गायकी थी और सेमी क्लासिकल स्पेशली, मुझे अ, मन से ऐसा लगा कि मैं ये गाना चाहती हूँ। अ, उनकी गायकी, उनकी पर्सनालिटी, जो अ, उनका जो पूरा रंग और अ, जो था वो बहुत ही मुझे भा गई वो चीज कि अ, अगर करना है संगीत तो this is what I want to sing. होगा कि नहीं मुझे नहीं पता, पर एक रास्ता जैसे मिला कि जो दुविधा थी कि संगीत करें या पढ़ाई करें, क्योंकि मास्टर्स कर रही थी मैं इकोनॉमिक्स में और अ, उसके बाद नौकरी या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देना है, क्या करना है, तो अ, सीखती गई और काफी अ, मैं, मैं तो कहूंगी कि अ, जो सीरियसनेस आई वो यहाँ तक, तब तक तालीम तो मिली थी लेकिन प्रोफेशनली करना है कि नहीं, ये एक बहुत बड़ी एक क्वेश्चन रह जाती है हम जैसे फर्स्ट जनरेशन म्यूजिशियंस के लिए। अ, तो अ, ये मेरा मेरा जो ये सिलसिलेदार अ, गुरुओं के पास अ, शिक्षा हुई। और शोभा शोभा गुर्तु जी के बाद उनके जो सबसे सीनियर मोस्ट उनकी शागिर्द Shubha Joshi जी, उनके पास भी मेरी तालीम अ, हुई है। तो गुरु बहुत सब अच्छे मिले हैं और बस मेरी कमी है जो भी संगीत में मेरी अ, नहीं होता है वो मेरी कमी है। गुरुओं ने बहुत कोशिश की मुझे यहाँ तक सिखाने की।
आपने जितने भी गुरुओं का नाम लिया वो सारे ही भारतीय शास्त्रीय संगीत के बड़े साधकों में शुमार हैं, बड़े दिग्गज नाम हैं। शोभा जी पर तो अलग से भी हम आपसे सवाल पूछेंगे अभी आने वाले कुछ मिनटों के बाद, लेकिन मुझे ये बताइए कि आपने एक बड़ी दिलचस्प चीज बताई कि आ, कहीं ना कहीं एक भ्रम की स्थिति थी, कह लें कि संगीत ही करना है या पढ़ाई भी करनी है, और चूंकि कई बार मन में ये सवाल रहता है कि अगर आ, म्यूजिक नहीं हो पाया तो फिर क्या रहेगा, कम से कम आ, शिक्षा तो रहे अपनी।
जी।
और चूंकि पिताजी आपने बताया कि वरिष्ठ अधिकारी रहे, तो निश्चित तौर पर एक वहां से भी प्रेरणा रहती है कि पढ़ना लिखना भी है, पढ़ाई लिखाई भी अच्छी होनी चाहिए। पेरेंट्स का क्या अप्रोच था? पेरेंट्स की तरफ से क्या ये था कि नहीं संगीत सीखो लेकिन पढ़ाई का नुकसान नहीं होना चाहिए, और या पेरेंट्स की तरफ से ये खुली छूट थी कि तुम्हें जो करना है वो करो, हम हमारी तरफ से पूरा समर्थन है? पेरेंट्स का अप्रोच कैसा था?
अम, ज- चूंकि हम मिडिल क्लास फैमिली से थे तो पढ़ाई की तरफ ज्यादा अ, एक अ, झुकाव थी नेचुरल। क्योंकि मेरे पिताजी, जैसे मैंने आपसे कहा, अ, वो चाहते थे कि मैं आईएएस ऑफिसर या <laughs> कॉम्पिटिटिव सिविल सर्विसेज के एग्जाम्स पे जरूर मैं कोशिश करूं। तो जैसे हर अ, बच्चे के घर में ये एक अ, एक अ, एक अ, बड़ा डिस्कशन होता है। और अ, मेरे मेरे बड़े भाई भी अ, वो भी अ, फिलहाल इंडियन नेवी में बहुत बड़े पोस्ट पर है, he is a rear admiral. So तो ये जो एक नेचुरल थी कि पढ़ाई में ही सब जा रहे हैं तो ये अलग बिल्कुल, इसमें तुम पूरी जिंदगी इसको लेके क्या करोगी, मतलब संगीत अ, को अगर अ, एक लेवल पे लेके जाना है, उस पर कितना रियाज और कितनी लगन और कितनी मेहनत, अ, तो ये बात तो थी, मैं बिल्कुल I will not contest that, क्योंकि ये बहुत, सो मैं मैं पढ़ाई को इक्वली उसको इम्पोर्टेंस देते हुए आई थी मैं मास्टर्स तक। और मैं इनफैक्ट मास्टर्स में मैं फोर्थ थी यूनिवर्सिटी में। और अ, उसके बाद मैंने कॉलेज में भी, अ, अ, Sophia College में मैं लेक्चरर रह चुकी हूँ। तो मैंने लेक्चरर के हिसाब से भी मैंने कॉलेज ज्वाइन की थी और मैंने वहां पे तीन साल इकोनॉमिक्स भी पढ़ाया। और, और ये भी मुझे बहुत कोशिश थी कि दोनों रखूं, क्योंकि I really liked my studies also, मैं बहुत पैशनेटली वो भी करती थी। तो जो वो नेचर था वो हमेशा एक पैशन था कि जो भी करें अच्छे से करें। जो मैं आपको, शायद मेरी लड़की अ, सुन रही होगी मुझे, और वो कहती है कि आप ये डिसिप्लिन आप कहाँ से लाती हो। <laughs> तो, तो जी, पेरेंट्स की अगर मैं कहूँ, पिताजी चाहते थे मैं पढ़ाई में ज्यादा आगे जाऊं। माताजी हमेशा कहती थी कि ये देखिए, और लड़कियों के लिए ये और भी बड़ी बात है कि शादी के बाद क्या हो। आप अगर आ, ये सोच रहे हैं कि म्यूजिक आपको करना ही है, तो क्या आपके घर वाले आपको सपोर्ट करेंगे, आपको उस तरह से आपको आ, क्या सबकी सपोर्ट मिलेगी? तो ये सारी बातें होती है। और मुझे जो सबसे बड़ी बात लगती है कि आपको सबके साथ जो भी आप कर रहे हैं आपको प्रूव करना है कि नहीं, अगर मुझे ये करना है तो मैं डिसिप्लिन तरीके से सब कुछ करके सबको खुश रख सकती हूँ और खुद को भी खुश रख सकती हूँ। क्योंकि संगीत आ, ये सिर्फ एक पैशन, ये जीन, ये जैसे सांस ले रही हूँ मैं, उसी तरह आज संगीत मेरे लिए है। क्योंकि मैं अगर संगीत के बिना मैं कुछ नहीं हूँ, ये मुझे अभी तब से ही लगता है, आज भी तो और भी ज्यादा लगता है कि आ, जिस तरह से मैं सांस ले रही हूँ उसी तरह से मैं गाना गाती हूँ। मतलब रोज अगर सुर नहीं लगाऊं तो मैं मुरझा जाऊंगी, तो ऐसा मुझे लगता है। तो वो तब से था। और आ, माँ माँ कहती थी जब, तब उतना रियाज नहीं किया। आ, अभी लगता है कि शायद माँ की बात सुनती तो और रियाज करती तो अब तक और ज्यादा अच्छा गाती। तो ये हमारी जो दुविधा होती है जो पहले फर्स्ट जनरेशन म्यूजिशियंस की, आ, लेकिन गुरु इतने अच्छे मिले, ये मेरी खुशकिस्मती रही कि उनकी वजह से ही मैं थोड़ा बहुत जो भी, और मुंबई जैसे शहर में यहाँ पे स्कोप रहती है काफी ज्यादा, काफी जो जो भी बड़े कॉन्सर्ट्स होते हैं, बड़े अच्छे, मतलब अच्छे कलाकार रहते हैं यहाँ पर, सबकी बहुत एक मिलाप एक रहती है, lot of cooperation from lot of senior artists. तो मैं कहूंगी ये सब एक साथ होने के बाद ही हम थोड़ा बहुत जो भी गा पाते हैं।
ये बताइए कि इकोनॉमिक्स का स्टूडेंट होना मतलब कि आपको कभी ये डर नहीं लगा जब आप ने तय किया कि मुझे संगीत की दुनिया में जाना है, तो इकोनॉमिक्स के छात्र को इस बात का डर नहीं लगा कि यार यहाँ संघर्ष बहुत है, अधिकारी बन जाएंगे और महीने में इकतीस तारीख को आराम से तनख्वाह आ जाएगी, यहाँ तो बहुत लंबा समय लग जाएगा प्रोग्राम मिलने में। प्रोग्राम मिलने भी शुरू हो गए तो पता चला कि किसी बहुत बड़े उस्ताद और बड़े कलाकार तक पहुंचने के कितने साल बाद शायद नंबर आएगा मेरा किसी बड़े मंच तक पहुंचने पर। आ, बहुत ही मामूली रकम शुरुआत में पारिश्रमिक के तौर पर मिलेगी। कहाँ इतना लंबा सफर तय करना है, इकोनॉमिक्स का की पढ़ाई कर ही रहे हैं, बढ़िया सिविल सर्विसेज या किसी अच्छे उसमें जाते हैं और इसको अपने एक शौक की तरह रखते हैं, कभी ये डर नहीं लगा? और अगर डर लगा तो इस डर को पर जीत कैसे हासिल की, ये जानना ज्यादा जरूरी है।
<laughs> आ, तो मैं ये समझती थी हमेशा कि आ, अगर मुझे संगीत करना है, मैं बहुत क्लियर थी, maybe I was very practical minded कि मैं आ, अगर मुझे संगीत करना है तो I my partner should be stable in his job. ये मैं बहुत प्रैक्टिकली सोचती थी। तो जैसे एक मयान में दो तलवार नहीं रह सकते, तो दो संगीतकार जो दोनों स्ट्रगल कर रहे हैं वो और मुश्किल हो जाता है। तो I was very clear कि अगर मैं संगीत, मुझे संगीत करना है, I need my partner to have a stable job, तभी मैं सोच सकती हूँ गाना और कर सकती हूँ। क्योंकि आप जानते हैं, हम सब जानते हैं, प्रोग्राम्स और स्पेशली और भी उपशास्त्रीय संगीत, ghazal, भजन, आप जो भी अ, इस फील्ड में शास्त्रीय संगीत में कुछ एक मकाम बना पाना बहुत ही मुश्किल है। और तो मेरा अप्रोच यही था। और मेरी जब रिपुजीत मेरे हस्बैंड से पहली बार मुलाकात हुई तो मैंने उनसे यही बात कहा कि मैं कॉलेज में पढ़ा रही हूँ, लेकिन अगर आपका साथ होगा मुझे तो मैं आगे संगीत के बारे में सोच सकती हूँ। जो मेरी मतलब जो रूह से मैं चाहती हूँ, मैं म्यूजिक करना चाहती हूँ। तो अगर आपका साथ रहे और अगर हम हम मुंबई में रह सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा हम पूना में शिफ्ट हो सकते हैं अगर जरूरत है। तो I was I don't know, I had a very clear cut plan plan मैं ये प्लान हमेशा, it may not work, it may work, it may not work, but I was very practical in terms of मुझे पता है कि स्ट्रगल आप कर सकते हैं, लेकिन there is a basic minimum जिसके बिना ये संसार, ये घर नहीं चल सकता। तो वो एक बेसिक की जरूरत है जो, और मैंने आपको मैं कहूँ तो मेरी, मैंने नौकरी मेरे शादी के बाद ही छोड़ी। So I had the full support of my in laws, मेरी सासू माँ, मेरे घर परिवार के लोग। ऑल्दो uh, आप ये कह सकते हैं yes it is difficult for पूरे दिन संगीत, पूरे दिन इसी को लेके रहना और घर पर रहना, और घर का माहौल uh, संगीतों वाला नहीं, संगीत वाला नहीं था, because it was it was in it was where I had to be with my ससुराल वालों के साथ। तो ये बहुत मुश्किलात रहा, मैं ना नहीं बोलूंगी, uh, लड़कियों के लिए, औरतों के लिए ये और ज्यादा मुश्किल बात है। लेकिन अगर आप ठान ले और आपके गुरुओं की आशीर्वाद रहे तो मुझे नहीं लगता ये मुश्किल काम है। अ, तो ये ये प्लान ए और प्लान बी अगर नहीं होता तो क्या मैं वापस कॉलेज वापस जा सकती हूँ? जब मैंने कॉलेज की नौकरी छोड़ी, ये मैंने सोचा था let me give it पांच साल मैं देती हूँ इसको, <clears throat> देखते हैं कहाँ लेके जाती है ये। तो कॉलेज की नौकरी छोड़ने के बाद मुझे बहुत सारे यूथ फेस्टिवल्स में मुझे चांसेस मिलने लगे। तो it was from the begin, it was a go, it was बहुत पॉजिटिविटी, बहुत सारा। अ, मुझे पंडित जी, पंडित दिनकर kaikini जी ने भी, मेरे पिताजी को उन्होंने बहुत आश्वासन दी थी कि ये अगर संगीत करेगी तो मैं हंड्रेड परसेंट आपको, अ, विश्वास दिलाता हूँ कि she will get somewhere. ये बहुत बड़ी बात होती है, गुरुओं की आशीर्वाद, कृपा। मेरे, अ, शशिकला जी kaikini जी भी, तो वो मुझे कहती थी कि तुम गाना नहीं गाओगी तो पाप करोगी, तुमको पता होता है पाप क्या होता है, तुम पाप करोगी अगर नहीं गाना गाओगी। तो ये चीजें मुझे बहुत, सोनू निगम जी, जब मैं सारेगामा में गई, मैं तब कॉलेज में पढ़ा रही थी, तो उन्होंने, अ, ये कुछ हंड्रेड एपिसोड ऑफ सारेगामा चल रहा था, तो मैंने कहा मैं कॉलेज में, अ, और उसके पहले एक फिल्म डिवीजन की एक रिकॉर्डिंग में वो मिले थे मुझसे, तो तब मैं कॉलेज में पढ़ा रही थी, तो बात करते करते, हाँ कहाँ से आ रही है, तो मैं कॉलेज से आ रही हूँ, कॉलेज से डायरेक्ट यहाँ पे रिकॉर्डिंग के लिए आई हूँ। तो अरे अच्छा क्या बात है, तो आप पढ़ाती भी हैं और आप संगीत में भी हैं। तो उसके कुछ महीने बाद वापस हम किसी और एक शो में मिले, अ, सारेगामा के हंड्रेड एपिसोड में मिले, तो वो मुझे पूछ रहे हैं तो आप अभी भी पढ़ा रही हैं, छोड़ दीजिए गला खराब हो जाएगा। <laughs> ये जो चीजें हर एक से मुझे मिलती रही कि क्यों कर रहे हो ऐसे, तो ये, ये चीजें it keeps on coming back. वो आपको याद, you know, कहीं ना कहीं आपको बार बार अंदर से आपको एक आवाज आती है कि शायद देखना चाहिए, देखते हैं, करके देखते हैं कहाँ जा, जा सकते हैं। तो ये दुविधा थी, पर अब मैं जितनी खुश हूँ इस, अ, जर्नी में, मुझे नहीं लगता मैं किसी और चीज में इतनी मुझे शांति और खुशी मिलती। तो मैं तो यही कहूंगी जी।
ये तो फिर, अ, कहा जाना चाहिए कि ये उन गुरुओं का विशुद्ध रूप से आशीर्वाद है जिनको, अ, जिन्होंने आपको गढ़ा, और ना सिर्फ गढ़ा बल्कि, अ, इस बात के लिए प्रेरित किया कि आप जिस चीज के लिए ईश्वर ने आपको बनाया है आप वही काम करें। और, अ, ऐसा होता है, अ, शंकर महादेवन भी सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनने के लिए यूएस जा रहे थे, बहुत सारा पैसा था, घर वाले बहुत खुश थे कि बेटे को बड़ी अच्छी नौकरी मिल गई, लेकिन अचानक उन्होंने आकर बताया कि वो नौकरी के लिए नहीं जाएंगे और वो अपनी गायकी ही करेंगे, तो फिर उन्होंने गायकी ही की। अब मुझे ऐसा लगता है कि प्रोफेसर तो शायद बहुत सारे इस देश में मिल जाएंगे और, अ, सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी बहुत सारे मिल जाएंगे, लेकिन, अ, शंकर महादेवन एक ही होंगे और, अ, sraboni chaudhuri भी एक ही होंगी।
अच्छा जी,
तो इसलिए संगीत के लिए जो लोग बने हैं वो लोग संगीत करें, ये बहुत जरूरी है।
अरे बाप रे।
आज बिरज में, आज, आज बिरज में होली, आज बिरज में होली रे रसिया, आज बिरज में होली रे रसिया, आज बिरज में होली रे रसिया, आज बिरज में, आज बिरज में होली रे रसिया, आज बिरज में होली रे रसिया, होली रे रसिया, आज बिरज में होली रे रसिया। श्याम मुरारी होरी खेले, श्याम मुरारी होरी खेले, आज करे, आज करे, आज, आज।
Sraboni के साथ इस बातचीत में यहाँ पर एक ब्रेक ले लेते हैं और जैसा कि इस हिस्से में आपने शुरुआत में जाना कि इनकी गुरुओं में पद्म भूषण शोभा गुर्टू जी भी रही हैं, तो इस इंटरव्यू के दूसरे हिस्से में कल रात एक बार फिर जब हम जुड़ेंगे तो खास तौर पर बातचीत करेंगे शोभा गुर्टू जी के बारे में। फिलहाल एक ब्रेक, कल रात ठीक 10 बजे फिर जुड़िएगा रागगिरी वीकेंड इंटरव्यू सीरीज से।